सेल ही हमारा विल्डिंग ब्लोक है उसी ने जड़ जड़के हमारी पूरी बाड़ी को तैयार किया है कि दुनिया में जितने भी लिविंग और्गैनिसम्स है वो सेल्स के यह सेल्ट के प्रॉडक्स के मिलकर बने हुए है तो सबसे पहले जो cell देखा गया था वो dead cell, cork cell किनों ने देखा, DNA से पहले RNA बनता है with the process of transcription, lysosome को हम लोग क्या कहते हैं, प्यार से suicidal body, क्यों? क्योंकि इसके अंदर, तो mitochondria जो है आपका powerhouse कहलाता है, क्योंकि ATP, which is the energy currency of our cell, वो तयार करता है, तो hello everyone, कैसे हैं, आप सब लोग, I hope each and every one of you is doing absolutely good, my name is Dr. वेपिन कुमार शर्मा, और मैं आप सबी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूँ, हमारे इस प्यार इस चैनल, competition वाला के उपर, आज हम लोग start करने वाले हैं, mind map series, और इस lecture को start करने से पहले, let me give you a brief introduction of this series, कि यहाँ पर हम लोग करने क्या वाले हैं, because आपने मेरे long format lectures देखे होंगे, एक एक chapter को 5-5-6-6 घंटे में आप लोगों ने बखू भी देख लिया होगा, but mind map का मतलब होता है to connect the dots, यानि अभी तक आपने जो भी चीज़ें सीखी हैं एक chapter में, उसको आप minimum possible size में कैसे consolidate कर सकते हैं, और कैसे सिर्फ कुछ चुनिन्दा शब्दों की मदद से, सिर्फ कुछ चुनिन्दा flow charts की मदद से, आप सारी चीज़ों को याद भी रख सकते हैं, recapitulate भी कर सकते हैं, easily, तो यहाँ पर यह जो lectures है, यह मात्र आदे घंटे 40 मिनट के बीच में lectures आपको देखने को मिलेंगे, और यहाँ पर हम mind maps पहले से draw करके लेके आएंगे, जो कि मेरे handwritten mind maps होंगे, और आपको बहुत पसंद आएंगे, इस साल के सारे mind maps मैं खुद अपने हाथों से draw कर रहा हूँ, और खुबसूरत इतने है mind map की देख करके आपको पता लग जाएगा, कि किस तरीके से आपके concept clear होने वाले हैं, these are the mind maps that I have drawn for you, और मात्र तीन स्लाइड के अंदर मैं आपको ये पूरा का पूरा chapter जो है, sell the unit of life complete कराने वाला हूँ, so without any further ado, let's start our chapter, sell the unit of life, आपको पता है कि sell जो है, इसको हम लोग प्यार से क्या कहते हैं, structural and functional unit of life कहते हैं, यानि हमारा structure हो, चाहे हमारे body के अंदर होने वाले सारे functions हो, ये sell की मदद से ही होते हैं, sell ही हमारा building block है, उसी ने जुड़ जुड़ के हमारी पूरी body को तयार किया है, as well as हमारे सारे metabolic reactions कहां हो रहे हैं, sell के अंदर ही हो रहे हैं, sell के अंदर एक semi-fluid substance है, जिसको cytoplasm कहा जाता है, जो हमारे sell को living state में रखने के लिए important है, क्योंकि metabolic reactions जो हैं, ज़्यादा तर आपके उस cytoplasm के अंदर ही होते हैं, जो organisms हैं, ये काफी बार सिर्फ एक cell भी contain करते हैं, और काफी ऐसे organisms होते हैं, जहां पर आपको एक से ज़्यादा cells देखने को मिलते हैं, ऐसे organism जो सिर्फ एक cell contain करते हैं, इन्हें unicellular organism कहा जाता है, जैसे kingdom monera और kingdom protesta के सारे members ही unicellular हैं, पर क्या ये independently exist कर पा रहे थे, बिलकुल कर पा रहे थे, और क्या ये अपने अंदर होने वाले सारे के सारे functions को ठीक तरीके से perform कर रहे थे, yes, यानि चाहे एक organism सिर्फ एक ही cell क्यों ना contain कर रहा हो, ये independently exist कर सकते हैं, और अपने अंदर होने वाले सारे के सारे functions को भी बढ़ि cellular organisms सोच भी नहीं सकते जैसे nitrogen fixation यानि आपना काम बखु भी सम्हाल सकते हैं unicellular organism में किसी चीज की खासी कमी नहीं है लेकिन multicellular organisms में आपकी clear cut bifurcation होती है कामों की कुछ particular type of cells एक काम करेंगे कुछ बचे हुए cells दूसरा काम करेंगे इस तरीके से आपको division of labor देखने को मिलता है और एक अच्छी खासी organization आपको देखने को मिलती है जैसे हमारी body की ही अगर हम बात करें तो हमारे cells ने मिलकर के tissues बनाए, tissues ने मिलकर के organs बनाए, organs ने मिलकर के organ system तयार किया इसलिए हमारी body में digestive system, circulatory system, respiratory system, excretory system, locomotory system, chemical control के लिए system, hormonal system या जिसे endocrine system कहते है neural system, आपका immunological system, reproductive system ये सब मौझूद है तो हमारी organization काफी complex होती है अगर आप बात करें cell theory की तो ये एक बहुत ही जादा important theory थी जिसने हमें ये बताया कि दुनिया में जितने भी living organisms हैं वो cells के या cells के products के मिलकर बने हुए है और ये cell theory देने में तीन scientist का सबसे important यूगदान था सबसे पहले scientist जिन्होंने 1838 में cell theory की नीव रखी वो थे स्क्लेडन साहब और क्लेडन साहब क्या थे जर्मनी के एक botanist थे यानि plant biologist थे और अगर ये botanist थे तो इन्होंने अलग-अलग plants को देखा होगा और plants को देख करके इन्होंने ये बताया कि अलग-अलग जो plants है इनमें different type of tissues form हुए है from different kind of cells जो बहुत लाजमी भी है आपके meristematic cell होते हैं plant के अंदर जो divide कर सकते हैं root की tip पे root apical meristum cell है shoot की tip पे shoot apical meristum cell है side में गर्थ बढ़ाने के लिए lateral meristum के cells है बीच में आपके permanent tissues हैं पानी supply करने के लिए xylem के अलग-अलग type के cells होंगे और फूर्ट supply करने के लिए phloem के अलग-अलग type के cells होंगे यानि different kind of cells are found in plants जो मिल करके अलग-अलग प्रकार के tissues बना रहे थे ये बात आपके german botanist scledon सहाब ने कहीं लग-बग उसी time के आज-पास 1839 में स्वान सहाब, स्वान सहाब, स्वान is a name that you will read in neurology, मतलब ये animal sciences से related है तो स्वान सहाब क्या थे, British zoologist थे, animals पर research करते थे तो ये zoologist थे, animal पर research करते थे, तो इन्होंने animal cells को भी देखा, plant cells को भी देखा बाद में और इन्होंने बताया कि animal cell में cell wall नहीं होती outer most layer है cell membrane और आपकी plant cells में cell wall होती है जो की plant cells का एक unique character है और इन्होंने hypothesis भी दी कि भाई, दुनिया के सारे के सारे plants और animals, cells और cells के product से मिलकर बने हुए हैं, बाद में स्कलेडन सहाब ने इंसे हाथ मिला लिया और कहा let's collaborate and give the cell theory आपकी hypothesis को हम theory में convert कर देते हैं, पर यह दोनों scientist यह नहीं बता पा रहे थे कि नए cell किस तरीके से बन रहे हैं, नए cells कैसे generate हो रहे हैं, तो उसके लिए 1855 में Rudolph Virko नाम के एक scientist आए जिन्होंने कहा omnis cellular e-cellular, इन्होंने कहा कि भाई, जितने भी नए cell हैं, यह पुराने parent cell से ही मिलकर बने होंगे, मतलब उनकी division से बने होंगे, तो omnis cellular e-cellular इन्होंने कहा, तो cell theory क्या कहती है, कि सारे living organisms cell और cell के product से मिलकर बने हैं, और जितने नए cell हैं, यह आपके पुराने cell से बन रहे होंगे, वाया cell division, omnis cellular e-cellular इन्होंने कहा, अगर आप देखें, तो सबसे पहले जो cell देखा गया था, वो dead cell, cork cell कि इन्होंने देखा, Robert Hooke साहब ने देखा, 1665 में, Robert Brown साहब ने 1831 में नुकलेस की discovery करी, और Anton One Leeuwenhoek ने पहली बार living यानि जिन्दा cell को देखा था, तो यह scientist जो है, इनकी contribution भी आपको याद करनी होती है, अगर आप देखें, अब तो cell biology में आपको prokaryotic cell पढ़ना होता है, अब नाम के अंदर घुच जाते हैं, prokaryotic, pro का मतलब primitive, karyon का मतलब है nucleus, यानि यहाँ पर एक well defined nucleus नहीं पाए जाएगा, यानि जो genetic material है, जो DNA है, वो नंगा-पुंगा पड़ा हुआ है, उसके ऊपर एक membrane जो है, nuclear envelope जो है, वो नहीं है, यानि well defined nucleus ना होने का मतलब है, कि यहाँ पर nuclear envelope जो है, नहीं देखने को मिलेगी, और साथ ही साथ बची हुई membrane bound organelles भी नहीं देखने को मिलेंगे, यानि prokaryotic cell में कोई endoplasmic reticulum, कोई Golgi complex, कोई आपकी nuclear envelope, कोई mitochondria, कोई chloroplast, ऐसी membrane bound organelles नहीं पाई जाती, यहाँ पर आपकी सिर्फ एक ही membrane है, जिसको हम cell membrane कहते हैं, और prokaryotic cell की अलग से एक kingdom तयार कर दी गई है, जिसे हम कहते हैं kingdom monera, जिसमें सारे bacteria आते हैं, तो चाहे आपके R की bacteria हो, चाहे यू bacteria हो, चाहे आपका cyanobacteria हो, जिसे blue green algae कहते हैं, चाहे आपका mycoplasma हो, जो की दुनिया का सबसे smallest cell है, जिसकी length 0.3 micrometers होती है, जिसका एक type है PPLO, जिसकी जो आपकी dimension है, 0.1 micron है, तो यह भी आपके prokaryotic cells ही होते हैं, यह भी आपके kingdom monera में ही पाए जाते हैं, तो आप simple तरीके से देखो, तो जितने भी kingdom monera के members है, वो आपके prokaryotic होंगे, अब यह जो आपके prokaryotic cells है, इन में अलग-अलग चीज़े पाई जाती है, सबसे पहली और सबसे खास चीज़ जो है, इन में वो है इनका cell envelope, यानि अगर आप plant cell की बात करें, तो cell membrane है, उसके उपर आपकी cell wall है, हमारी अगर आप बात करें, animal cells की तो सिर्फ cell membrane है, cell wall भी नहीं है, अगर आप जादा तर bacteria की बात करें, तो पहले cell wall है, पहले cell membrane है, उपर cell wall है, और उसके उपर भी आपका क्या है, यहाँ पर, glyco calyx का एक coat है, glyco का मतब क्या होता है, sugar यानि carbohydrate, calyx का मतब क्या होता है, outermost coat, यानि यहाँ पर आपकी cell membrane या plasma membrane तो अंदर है, cell wall उसके बाहर है, लेकिन इसके बाहर आपका glyco calyx नाम का coat भी है, अब यह जो आपकी cell membrane है, cell wall है और glyco calyx का coat है, यह आपस में एकदम tough तरीके से पाई जा सकते हैं, तो इसे बोलेंगे भाई, capsule बना रहे हैं यह, और अगर आपका cell membrane और cell wall के उपर धीली धीली सी आपकी slimy सी layer पाई जा रही है, glyco calyx के format में, तो यह loose layer जो है, इसे slime layer कहा जाता है, यानि दो तरीके से आपकी glyco calyx पाई जा सकती है, या तो tough capsule बना रही होगी, या फिर आपका loose layer या slime layer बना रही होगी, यह तीनों चीज़ें आपकी एक bacterial cell के बाहर पाई जा रही है, यानि इनका काम protection का तो है ही, लेकिन इनके अपने अपने अलग-अलग काम भी है, जैसे cell membrane का main काम क्या होता है, यह selectively permeable होती है, तो चीज़ों के आदान प्रदान को यह regulate करती है, कौन सी चीज़ सेल के अंदर आएगी, कौन सी चीज़ सेल के बाहर जाएगी, यानि environment से interact करने का काम plasma membrane का या cell membrane का होता है, cell wall के अगर आप बात करें, तो यह maturity पर अंबूजा cement की बनती है, यानि आपकी rigid cell wall होती है, तो यह shape और structure प्रदान करती है, आपके किसी भी cell को, तो bursting और collapsing से बचाती है, यानि किसी भी cell को फटने से या पिचकने से बचाती है, उसकी एक proper shape को maintain करके रखती है, cell wall, और glyco kellex सबसे बाहर की layer है, तो यह host के immune system को escape करने में मदद करती है, एक bacteria की, यानि अगर कोई bacteria हमारी body में गुस रहा है, तो cell membrane है यहाँ पर, यह तो flexible है, भाई मैंने आपको बताया, cell wall तो बहुत rigid है, है ना, एक particular shape है इसकी, cell membrane जो है, it is formed up of lipid and proteins, और जो lipids होते हैं cell membrane में, यह इस cell membrane को flexible बनाते हैं, तो यह cell membrane अलग-अलग आपके infoldings बना सकती है, जैसे आपका tube जैसे infolding भी बना सकती है, tubular, goal, matol आपके membrane structure बना सकती है, vesicle, and आपके इस प्रकार से lemily भी बना सकती है, reticular structure भी बना सकती है, तो tubule, vesicle और lemily की format में यह आपकी infold हो सकती है, अंदर की side और mesozoom तयार कर सकती है, mesozoom क्या हुआ फिर infolding of plasma membrane और इसका main काम क्या है, M for mesozoom, M for mitochondria, यानि mitochondria जैसे eukaryotic cell में respiration का काम करता है, उसी प्रकार से यहाँ पर surface area भढ रहा है membrane का, तो respiration का काम कौन करेगा आपके prokaryotic cell में mesozoom, और यहाँ पर vesicle like structure भी बन रही है, तो यह आपका secretion का काम भी करती है, यानि कोई चीज़ अगर cell के बाहर भेजनी है, तो भी mesozoom आपका बाहर भेज सकती है, किस वज़े से? आपका vesicle बनाने की वज़े से. इसके अलावा भी DNA कैसे replicate हो रहा है, और उसको distribute कैसे करना है दो डॉटर cell में, ये भी आपका mesozoom काम regulate करता है, इसी प्रकार की in folding जो है, और बन सकती है, plasma membrane की, जिसके उपर pigments पाए जा सकते हैं, है ना, इसे क्या कहा जाता है, क्रोमेटो 4, तो क्रोमेटो 4 में क्रोमा का मत्तब क्या होता है, कलर, तो colorful pigments यहाँ पर पाए जा सकते हैं, ये दोनों ही आपकी important structures हैं in prokaryotic cell, जहां membrane in fold होकर के mesozoom या क्रोमेटो 4 बना सकती है, अगर आप देखें, तो एक और जो खास चीज़ पाई जाती है, आपके prokaryotic cell में वो है inclusion bodies, inclusion bodies मतलब, क्योंकि अब membrane bound organelles तो prokaryotic cell में पाई नहीं जाती, तो inclusion bodies क्या है, जहां पर एक जैसा material इखटा हो जाएगा, वहां पर एक particular structure ये धारन कर लेती है, जैसे बहुत सारे phosphate molecule है, तो prokaryotic cell में उन phosphate molecule को फैला फैला ना रहने दिया जाए, एक जगा इखटा कर लिया जाए, ऐसी planning करता है prokaryotic cell, तो सारे phosphate molecules से एक साथ आ गए, तो उन्होंने एक structure बना लिया, एक body बना लिया, जिसे हम क्या कहते हैं, phosphate granule, यानि एक छोटा सा granule है, एक छोटा सा round सा टुकड़ा है, जहां बहुत सारे phosphate molecules आ कर attach होगा, इसके उपर कोई membrane नहीं है, यानि चीजों की storage में ये काम करती हैं inclusion bodies, membrane होई नहीं सकती है, आपकी यहां पर prokaryotic cell के अंदर, अगर आप देखे तो किसी भी organelle में, तो ये membrane less होती है, अगर phosphate के बहुत सारे molecules साथ associate हो गए, तो phosphate granule, glycogen जो की animal में storage material है, उसके काफी सारे, अगर component साथ में आगए, तो glycogen granule, अगर काफी सारे pigment आगए, जो chromatophore में भी आ रहे थे, तो syenophacian granule यहां पर हो जाएगा, और biancy provide करने के लिए gas vacuol भी पाए जाते हैं, आपके कहां पर blue, green algae और purple sulfur bacteria के अंदर, यह आपको देखने को मिल सकते हैं, purple green bacteria के अंदर भी आपको देखने को मिल सकते हैं, तो gas vacuol नाम से ही पता लग रहा है, gas किसी भी चीज़ को उठाने में मदद करेगी, यानि biancy provide करने में मदद करेगी, यह आपकी inclusion bodies है, अगर आप देखो, तो और prokaryotic cell में क्या पाए जा सकते हैं, भाई, surface structures, prokaryotic cell का एक structure है, उसके उपर आपके surface पे भी तो कुछ चीज़े पाए जाएंगी न, जैसे flagella पाए जाएगा, flagella का का काम क्या है भाई, cell को move कराना यानि motility का काम है, तो flagella के तीन पार्ट होते हैं, आपका basal body सबसे नीचे वाला पार्ट, then hook बीच वाला पार्ट जो उसे membrane से attach करता है, और सबसे बड़ा पार्ट जो आपका चुटिया जैसा दिखाई देता है, वो है आपका filament है, तो यहाँ पर तीनों चीज़े आपको बढ़िया तरीके से देखने को मिलती है, पिम्ब्रे जो हैं यह brisle-like structures होते हैं, जो कि आपके bacterial cell के surface से निकल रहे होते हैं, और encouragement या attachment में help करते हैं, यानि bacterial cell को अगर कहीं पर बैठना है, आसपास अगर पानी बह रहा है और वो चाहता है कि अपनी जगा से ना हिले, तो वो इन brisles की मदद से किसी पत्थर पे चिपक सकता है, आपकी body में भी अगर कोई bacteria घुसा है और आपके किसी tissue से किसी organ से चिपकना चाहता है, तो उसको यह brisle-like grippings चाहिए होंगी, कोई काम नहीं है, इनका मोटिलेटी में कोई रोल नहीं है, यानि इनका में काम क्या है, encouragement, और पिलाए जो है, यह conjugation में help करता है, यानि इसे हम sex पिलाए बोलते है, यह tube-like structure है, जो दो बैक्टिरिया को जोड़ देता है, यह bacteria, यह bacteria इनके बीच में, यह tube-like structure है, बनेगा आपका जो flagela है यहां पर, flagelin protein का बनता है, जबकि u-cariotic cell में flagela कैसे बनेगा, आपका किस protein का? Tubulin protein का, micro-tubules का मिल करके बना हुआ होता है, अगर आप देखें, तो ribosome एक ऐसे organile है, एक ऐसा structure है, जो दुनिया के हर सेल में पाय जाएगा क्योंकि दुनिया का हर सेल काम कैसे करता है प्रोटीन की मदद से और राइबोसोम को हम प्यार से क्या कहते हैं प्रोटीन फैक्टरी कहते है जोर्ज पैलिड नाम के साइंटिस ने 1953 में इन राइबोसोम को खोजा था विकाज 1950 में NCRT में एक लाइन लिखी गई है कि इलेक्टरोन माइक्रोसकोपी का जो आविशकार है वो हो चुका था और एड्वांस्मेंट्स हो रही थी इलेक्टरोन माइक्रोसकोपी में तो 1950 तो 1960 के बीच में काफी सारे सेल के स्रुक्चर्स हमें अच्छे तरीके से दिखने लगे और क्योंकि राइबोसोम का साइज बहुत छोटा है प्रोकरियोटिक राइबोसोम का साइज सिर्फ 15 से 20 नैनो मीटर होता है यानि 10 रेस तो दी पावर माइनस 9 मीटर की रेंज में इसका साइज है तो आप इसे इतनी आसानी से नहीं देख सकते इसलिए इलेक्टरोन माइक्रोसकोपी में एडवांसमेंट के बाद ही आपको ये दिखाई देने लगे थे सिंस जॉर्ज पैलेड नाम के साइंटिस ने इन्हें डिस्कवर किया तो इन्हें पैलेड पार्टिकल्स भी कहा जाता है और इनके उपर कोई मेंब्रेन नहीं होती अब अगर इनके उपर कोई मेंब्रेन नहीं होती तो ये प्रोकरियोटिक सेल में भी पाए जा सकते है और eukaryotic cell में भी पाय जा सकते हैं, इसलिए इन्हें universal organelle भी बोल दिया, अगर आप देखेंगे, तो prokaryotes में जो ribosome होता है, it is 70s in nature, तो 7 एक odd number है, तो इसकी जो दोनों sub unit होंगी, बड़ी वाली छोटी वाली ये भी odd number होंगे, 543 यानि 50 और 30s sub units होंगी, और eukaryotes के cytoplasm में जो आपका ribosome होता है, 60s होता है, तो 8 is an even number, तो 60s और 40s यानि 6 और 4 इसकी जो है even number की units बन रही होंगी, तो यहाँ पर इनको आप directly plus नहीं कर सकते, because it is not a number specifically, it is sedimentation coefficient, चीजें कितनी बढ़िया तरीके से gravity द्वारा खीची जा रही है, उस हिसाब से हमने ये sum किया है, तो 60-40 होना चाहिए, यहाँ पर 80 क्यों है, क्योंकि जब 60 और 40 sub unit 7 होती है, तो यह 80 का ही जोड लगा पाती है, नीचे gravitation के प्रभाव में, right, तो 70s ribosomes आपको देखने को मिलते है, प्रो करियोट में, यू करियोट में आपको 80s ribosome भी देखने को मिलेंगे, प्लस आपके यू करि कुछ है, कि भाई, यू करियोट में किस-किस टाइप के ribosomes पाए जाएंगे, दोनो 70s और 80s पाए जाएंगे, साइटो प्लाजम और एंडो प्लाजमिक रेटिकुलम के साथ associated जो ribosomes होंगे, वो होंगे 80s, और आपके chloroplast and mitochondria के अंदर, जो कि semi-autonomous organelles है, इनमें पाए जा किस से protein मना रहे होंगे, RNA से protein मना रहे होंगे, क्योंकि आपको पता है DNA से पहले RNA बनता है with the process of transcription और RNA से protein मनता है, तो RNA जो है, ये वाला जो आपका RNA का strand है, इसके उपर आ करके काफी सारे ribosome bind कर जाते हैं, बड़ी वाली subunit, बड़ी वाली subunit, बड़ी वाली subunit, बड़ी में convert कर देंगे, तो दोनों जगा पर पाया जाता है आपका क्या ribosome चाहे prokaryotic cell हो, चाहे आपका eukaryotic cell हो, अगर आप देखोगे, तो अब आपको देखने को मिलता है endomembrane system, है ना, endomembrane system मतलब, जो eukaryotic cell है, इसमें खूब सारी compartmentalization है, तो कि हर organelle के पास अपनी खुद animal cell के अगर आप बात करो, तो centriole नाम का एक structure है, जिस पर कुद की organelle नहीं होती, तो इनको छोड़ करके बाखी जो organelles हैं, चाहे endoplasmic reticulum हो, चाहे nucleus soym हो, इस पर दो envelop पाये जाते हैं, चाहे mitochondria हो, चाहे chloroplast हो, चाहे paroxysome हो, इन में आपको क्या देखने को मिलती हैं, अच कि कुछ organelles साथ में मिल करके काम करती हैं, जैसे आपका endoplasmic reticulum, golgi complex, lysosome and vacuol, ये साथ मिल करके काम करती हैं, तो ये चारों organelles मिल करके बनाती है, endomembrane system, सबसे पहले आपको nucleus समझा देता हूँ, यही की यही, nucleus जो है, इसके उपर दो membranes पाये जा रहे हैं, मैंने आपको बताया, दो envelops होंगे, यह वाला आपका inner envelope, यह वाला आपका outer envelope, अब यह inner envelope और outer envelope साथ साथ थे, लेकिन कहीं कहीं पर क्या हो जाते हैं, fuse हो जाते हैं, अगर inner envelope outer envelope fuse हो जाएंगे, तो भाया यहां पर आपका रास्ता बन जाएगा, आने जाने का, yes, तो यह जो रास्ता है, य इसको nuclear pore कहा जाता है इससे चीजे nucleus से साइटो प्लाजम में भी जा सकती हैं और साइटो प्लाजम से nucleus में भी जा सकती है मैंने आपको बताया कि RNA convert होता है protein में अब यह जो ribosome है जो protein बना रहे हैं कहां पाए जाएंगे nucleus केंदर तो है नहीं यह आपके कहां पाए जाएंगे यहां पर पाए जाएंगे एंडो प्लाजमे क्रेटिकुलम से associated तो अगर यहां पर DNA से RNA बना है तो क्या इससे साइटो प्लाजम में जाना पड़ेगा protein बनाने के लिए बिल्कुल जाना पड़ेगा तो क्या इससे बाहर निकलना पड़ेगा आरेन को बिल्कुल निकलना पड़ेगा और यहां पर आपका protein बन चुका है ribosome की मदद से तो क्या ये protein nucleus में जा सकता है कुछ काम के लिए बिल्कुल जा सकता है nucleus को भी तो खुद के proteins चाहिए न तो कुछ अगर nucleus की proteins बनेंगे तो उन्हें भी nucleus के अंदर घुसना है तो this nuclear pore is very important अब आप देखिए जो inner envelope और outer membrane के बीच में ये जो gap है इसे हम क्या बोलते है peri nuclear space जो 10 से 50 nanometer का होता है nucleus के अंदर जैसे cell के अंदर cytoplasm पाए जाता है तो nucleus के अंदर ये जो आपका plasma है इसको क्या बोल दोगे? Nucleoplasm बोल दोगे? बिल्कुल बोल दोगे nucleus के अंदर non-membrane bound structure पाए जाते हैं क्या बोला जाता है? Nucleolus बोला जाता है ये non-membrane bound structure है non-membrane bound है यानि continuous होंगे with the rest of the nucleoplasm क्योंकि बीच में कोई boundary कोई membrane नहीं है तो ये जो nucleus है ये actually rRNA की factory है ribosome कैसे बनता है? rRNA प्लस protein से मिल करके तो अगर किसी cell में आपको ज़्यादा protein बनाने हैं तो आपको ज़्यादा ribosome की ज़रूरत है क्योंकि वो है protein factory और अगर आपको ज़्यादा ribosome बनाने हैं तो वो किस्ते मिल कर बने है? ribosome बनाने के लिए जो RNA यूज किया जाता है उसका नाम है ribosomal RNA इसलिए तो नाम ribosomal RNA रखा क्योंकि ribosome बनाने में ये help कर रहे हैं तो ribosomal RNA आपका क्या करेगा? आपका ribosome तयार करा देगा और वो ribosomal RNA कौन बनाता है? नुकलियोलस यारी जिस सेल में आपको ज़्यादा protein बनाना है वहाँ ज़्यादा बड़े और ज़्यादा number में नुकलियोलस पाए जाएंगे यहाँ reference के लिए मैंने एक बनाया है एक से ज़्यादा नुकलियोलस भी हो सकते है एंड यहाँ पर आपका DNA इंटरफेस में पाए जाता है एकदम खुला-खुला एकदम खुला-खुला यहाँ पर DNA पाए जाता है जिसको हम कहते हैं क्रॉमेटिन लेकिन सबसे बड़ी बात जो है कि अकेले DNA को हम क्रॉमेटिन नहीं कहते है आपका DNA जो है इसके साथ-साथ यह जो छोटे टुकडे हैं लाल कलर के RNA के यहाँ पर जो है हिस्टोन प्रोटीन जो कि basic प्रोटीन होते हैं और कुछ non-histone proteins, इस पूरे के पूरे structure को हम लोग chromatin कहते हैं, यानि आपका खुला-खुला DNA, साथ में छोटे-छोटे RNA, histone proteins और non-histone proteins, इस सब को मिला कर हम chromatin कहते हैं, बाद में आपका जो chromatin है, जो खुला-खुला पड़ा है, यह pack हो करके क्या बना लेता है, आपका chromosome बन इसे कहा जाता है, centromere, इसे centromere कहा जाता है, यहाँ भी centromere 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 है, पर क्या है, centromere की position में, अब यह जो आपका chromosome है, इसमें दोनों साइड की जो arms है ना, यह वाली और यह वाली, है ना, यह आपकी ब sister chromatid कहा जाता है इसी तरीके से ये और ये भी sister chromatid है ये और ये भी sister chromatid है तो this is centromere और इससे associated होती है दो sister chromatids अब आप देख रहे हो कि ये centromere एकदम center पर आ रहा है यानि उपर की जो arms है और नीचे की जो arms है ये एकदम बराबर है तो इसे से ते कहा जाता है 메ता सेंट्रिक क्रोमोजोंम इसे कहा जाता है यहाँ पर अगर आफ देखेंगे तो ऊपर तोड़ी छोटी यह नीचे वाली आप थोड़ी बड़ि है तो यहां पर एक्रोसाइड थोड़ा सा आपका उपर शिफ्ट हो गया है इस यह जाता है संब मेटासेंट्रिक जिना एगदम बराबर नहीं है थोड़ी सी ऊपर नीचे यहां पर सिस्टम हमें देखने को मिलेगी आगये देखेंट की आर्म एकडम छोटी एक दुम दबढ़ी तो एक्रो-सन्टरिक यहां पर थुड़ा तो आपके सिर्फ दो ही आपको यहां पर आपस दिखाई दे रही है उपर की दो आपस तो है ही नहीं तो यह चार प्रकार के क्रोमोजोम यहां पर बनते हैं जिनकी शेप होती है वी एल जे एंड आई रिस्पेक्टिवली जो आपको सेल साइकल सेल डिविजन में समझाई जाएंगी कि किस प्रकार से यह शेप आपकी तयार होती है राइट तो यहां पर पहले डियने खुला खुला पड़ा हुआ है जब ज़रुरत होगी सेल डिविजन के टाइम पे तो यह जो डियने है इसको क्या कर दिया जाएगा पैक करक यहांन सेल्मेन ऑफ एंडोप्लाजम रटिकुलम । जितना मैं बना रहा हूं यह क्या है लूपिन पार्ट रटिकुलम कि ऐना एक सेल के अंदर सिरु यह जो पार्ट है इसे लुमिनल पार्ट कहा जाता है बचा हुआ जो सारा साइस्ट प्लाजम है उसे एक्स्ट्रा लि उपने प्रोटीन ऊस्पर और यहां पर सब्सक्राइब करेंगा एस फॉर स्टेड now live में प्रोटिन ना रहा रहा होगा ना यहां प्रोटीन यहां जाल आछ uh यहां पर यह जो पैरलल डिस्क जैसे स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं इन्हें क्या कहते हैं सिस्टर ने कहते हैं कैमिलो गोल जी नाम के साइंटिस्ट ने करी थी गोल जी की इसलिए नाम गोल जी रख दिया तो यह जो प्रोटीन और लिपिड बने और यहां पर आ गए और इस तरीके से ट्रंसपोर्ट होते रहते हो लास्ट पार्ट ऑफ़ गोल जी में चले जाते हैं जिसे कन्केव ट्रांस यह मैच्वरिंग फेस कहा जाता है तो यहां पर आपकी क्या होती है पैकेजिंग और ग्लाइकोसाइलेशन मतलब आप इन लिपिड्स और प्रोटीन के ऊपर कार्भो तो हाइड्रेट लगा दोगे अगर आपने किताब और करिए लेक्से आपने जो है हमारी किताब अब्जक्टिव अच्याटी पंच ओडर करिए ना खुद का प्रमोशन भी कर लेते हैं थोड़ा से तो आपने किताब अगर और करी है मुझे आपके घर भिजवानी है तो मैं क नुकलियस तक भी मैंने आपको बताया था प्रोटीन जाएंगे वाया नुकलियर पोर्स बनके तो हमें कैसे पता लग रहा है कि एक जो प्रोटीन बना है यह नुकलियस का है या एंडोब्लाजमिक रेटिकुलम का है या गोलजी खुद रख लेगा या सेल मेंब्रेन को द पता लग जाएगा कि जो ब्रोटीन और लिपिड मैचौर हुए है उन्हें पैकेजिंग के बाद कहां भेजना है एक्जेक्ट उसी लोकेशन पर इन्हें भेज दिया जाएगा गोलजी जो है इससे चोटी-चोटी मेंब्रेन लाइक स्ट्रक्चर्स निकलती है इनमें से लाइसोसोम को हम लोग क्या कहते हैं प्यार से सुसाइडल बॉडी क्यों क्योंकि इसके अंदर हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होते हैं ऐसे एंजाइम्स जो पानी को इस्तमाल करके हाइड्रोलिटिक हाइड्रो मतलब वाटर लिटिक मतलब तोडने वाले किसी भी चीज़ को तोड़ सकते हैं नुकलिक एसिड को तोड़ने के लिए हैं लिपिड को तोड़ने के लिए हैं लाइपेज हैं प्रोटीन को तोड़ने के लिए हैं कार्बो हाइडरेट को तोड़ने के लिए amylase है, सारे enzymes यहाँ पर मौझूद होते हैं, पर एक चीज़ यहाँ पर जो खास है, वो यह है कि यह सारे enzymes active होते हैं acidic pH पे, यानि यहाँ पर protons की मातरा जादा होनी चाहिए, protons की मातरा जादा कैसे होगी, यहाँ लगा होगा एक proton pump, जो red color से बना रखा है, आपका store house, तो आप खुद बताईए, कि आपका जो normal कमरा है, जहां मैं ऐसे मस्त घूम पा रहा हूँ, यहाँ पर समान order में रखा हुआ है, बिलकुल, और समान कम है, store house में तो कुछ भी ठूस दिया, कहीं भी कुछ भी ठेक दिया, और उसमें और समान डालने की हम कोशिश करते हैं, तो वेक्यॉल भी सेम ऐसा ही है, इसमें concentration पहली बहुत जाद है भाई, इसमें concentration पहली बहुत जाद है, लेकिन फिर भी हम इसमें और समान डालने की कोशिश करते हैं तो एक पंप लगा रहता है जो कि भाईया चीजों को भेजता है फ्रॉम लोर कंसेंट्रेशन टू हायर कंसेंट्रेशन यानि एक्टिव ट्रांस्पोर्ट यहां होगा उल्टी दिशा में आप ट्रांस्पोर्ट कर रहे हों और वैक्यॉल की क्या है आपका सेल disparate अनियनिमल में अपसंट दूसरा सी क्लोर प्लास्ट सिर्फ खाना बनाता है अनिमल तो नहीं बनाता तो इनिमलमें अ før some आप सकता है विक currency आल्यदी हो जाुशी कर सकता है वैपेगए को प्लांट में अब्सर दिविजन में जो centriole और centrosome पाए जा रहे थे, ये animals में present है, आप plant में absent हो जाएंगे, तो 4C से आपने चारों differences याद कर ले, आप यह जो cell है, एक eukaryote का, इसके उपर क्या पाए जाएगी, cell membrane और cell wall भी पाए जाएगी, plant वगरा के case में, तो आपका यहाँ पर जो cell membrane है, इसका सबसे accepted जो model दिया गया था, यह था आपका singer and Nicholson द्वारा दिया गया, fluid mosaic model of plasma membrane, इनका यह कहना था, कि आपके जो membrane है, दो चीजों से मिलकर बनी है, पहला lipid जो की fluid है, तो इस तरीके से lipid जो है, यह bilayer बनाता है, दो layer बनाता है, यह तो fluid है, यानि flexibility provide करता है membrane को, and mosaic, जैसे हलवा बना protein, यह protein इलाग टाइप के होते है, यह वाला एकदम surface पर present है, इसको आप भगा सकते हो, easily, तो it is extrinsic protein, और यह दोनों जो protein है, यह वाला आधा गड़ा हुआ है, partially गड़ा हुआ है, यह वाला पूरा membrane में गड़ा हुआ है, तो इनको remove करना मुश्किल है, these are called as intrinsic protein और integral protein, इन proteins क का काम क्या होता है, यह वाला जो protein है, इसे tunnel protein कहते हैं, तो tunnel लिखा हुआ है, मैंने center पे, देखो, यहाँ पर यह जो lipid है न, it has two parts, सबसे पहला जो गोल मटोल पार्ट है, यह phosphate contain करता है, that's why this lipid is called as phospholipid, यह सबसे जाधा abundant होते है, membrane में, तो this is phospholipid, तो यह polar होता है, फॉस बिलकुल, और यह जो non-polar tails है, यह hydrocarbon की बनी होती है, hydrocarbon आपको पता है, hydrogen और carbon में electronegativity difference नहीं होता, तो these are non-polar, इन में electrons की खीचातानी नहीं है, तो जाहिरती बात है, यह जो आपकी tails है, यह पानी से डरेंगी, अगर यह polar नहीं है, तो पानी के साथ solubilize नहीं हो तो यह center पे छुप गई, यहां पे, बीच में छुप गई, है ना, आप देखें क्या हुआ, अब यहां पर कोई चीज ऐसी है, which is neutral, तो क्या वो neutral चीज डिरेक्ली पास हो जाएगी इस membrane से, बिलकुल पास हो जाएगी, लेकिन कोई चीज ऐसी है, जो कि आपकी पास नहीं हो सकती है, जो कि आपकी polar है, अगर कोई चीज polar है, तो यहां तक तो आजाएगी, यह non polar tail उसे आगे नहीं आने देंगी ना, तो polar चीजों को पास कराने के लिए polar amino acid का बना हुआ, यह tunnel protein होता है, जिसे आप क्या कहते हो, carrier protein कहते हो, या आपका permease भी कहते हो, permeability बढ़ाता है, और इन molecules को एक दिशा से दूसरी दिशा में भेजने में मदद करता है, protein और lipid के अलावा यहां पर carbohydrate भी पाए जाते हैं, जो कि सिर्फ उपर वाली side मिलेंगे, यानि cell के बाहर मिलेंगे, अंदर मैंने carbohydrate नहीं बना है, तो अगर carbohydrate protein के साथ interact कर रहे हैं, तो carbohydrate मतलब glyco protein के साथ interact कर रहे हैं, glyco protein, अगर यह carbohydrate lipid के साथ interact कर रहे हैं, तो carbohydrate मतलब glyco interact कर रहे हैं, lipid के साथ, glyco lipid, एक दम सही है, यह आपको देखने को मिलता है, इसके अलावा आपका cholesterol भी पाए जा सकता है, animal की cell membrane के अंदर, जो कि एक membrane stabilizer है, तो बीच वीच में आपको यह cholesterol भी देखने को म बात करें, 52% protein है, 40% lipid है, वचा हुआ 8% आपका carbohydrate और cholesterol है, और यह protein और lipid की मातरा constant नहीं है, अलग-अलग cells में अलग-अलग हो सकती है, जैसे अगर आप myelin sheath की बात करें, तो हाँ पर lipid जादा हो जाएगा, और protein आपका कम हो जाएगा, काम के हिसाब से, यह मातरा जो है, उपर नीचे हो सकती है, अगर आप देखें, cell wall, तो cell wall का एक ही diagram है, जो आपको याद करना है, भाई, औरेंज कलर की क्या है, आपकी cell membrane है, cell membrane के ऊपर आपको क्या देखने को मिल रही है, cell wall देखने को मिल रही है, यह rigid cell wall होती है, ठीक है, तो यहाँ पर यह जो दो plant cell है, इन दो plant cell को connect करने के लिए बीच में जो middle lamella है, यह calcium pectate की बनती है, और दो plant cell के cytoplasm को जोडने के लिए बीच में, जो रास्ता है, जो इनके cytoplasm को directly connect कर रहा है, it is basically plasmodesmeta, जिससे कि इस cell से इस cell में कोई समान जा पाए, इस cell से इस cell में कोई समान जा पाए, बीच में रास्त बार अगर cell wall rigid हो गई तो cell grow नहीं कर पाएगा, अपनी shape को change नहीं कर पाएगा, तो इसलिए primary cell wall वहाँ पर पाई जाती है, लेकिन जब cell mature होता है तो आपकी primary cell wall जो है, बाहर की side आपकी degrade होने लग जाती है, और इसके अंदर की side आपको क्या देखने को मिलती है, secondary cell wall देखन glycan की cell wall होगी, अगर आप archivacteria की बात करें, तो pseudomurine की cell wall होगी, अगर आप plant की बात करें, तो usually cellulosic cell wall होगी, algae की अगर आप बात करें, which is a plant, तो cellulose तो होगा, यह उसके साथ-साथ galactans, manans और calcium carbonate भी पाए जा सकता है, animals में कोई cell wall नहीं होती, fungus में अगर आप देखोगे, तो काइटीन की cell wall होगी, तो इस तरीके से आपको काफी सारे अलग-अलग cell walls देखने को मिलते हैं, अगर आप eukaryotic cell के अंदर और चलो, तो पहले तो endomembrane system हो गया, जहां endoplasmic reticulum, golgi complex, lysosome और vacuol पाये जा रहे हैं, इसके लावा अगर आप देखो, mitochondria जो है, जो भाई, powerhouse of the cell है, यह क्या है आपका, sausage shape, double membrane structure है, इसके outer membrane तो एकदम consistent है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, inner membrane जो है भाई, in folding दिखाती है, जिने क्रिस्टा कहा जाता है, यह in folding जो है, surface area बढ़ाने के लिए, इने क्रिस्टा कहा जाता है, यह यहाँ पर दिखा रहे हैं, और mitochondria और chloroplast क क्या होते हैं, भाईया, semi-autonomous होते हैं, यानि इनके पास, खुद का DNA है, bacteria जैसा gold material, खुद के ribosome है, 70S, खुद का RNA है, खुद का क्या बना लेंगे, अपना protein बना लेंगे, तो semi-autonomous भी होते हैं, same चीज़ आपको देखने को मिलती है, chloroplast में, है न, यहाँ पर 2 membranes होती है यह बना लें, double membrane bound यह भी structure है, और यह भी semi-autonomous है, यानि इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर भी खुद का DNA होगा, खुद का आपका ribosome होगा, खुद का RNA होगा, खुद के आपके proteins बना सकता है, यह जो structure है, यह जो एक सिक्का है, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं, थाइलाकोईड, ऐसे काफी सारे सिक्के मिलकर, एक यह हो गया, एक यह हो गया, एक यह हो गया, एक यह हो गया, ऐसे काफी सारे सिक्के मिलकर, यह जो structure बना रहे हैं, जहां पर membrane के उपर आपके pigment पाए जाते हैं, तो यह light reaction करते हैं, light को absorb करते हैं, और आपका यह जो बचा, यहां पर जो सेल का साइटोप्लाजम होता है वैसे यहां पर क्लोरोप्लास में इसे स्ट्रॉमा बोलते हैं तो जो स्ट्रॉमा है यहां आपका शुगर बनती है क्योंकि आपको पता है क्लोरोप्लास खाना बनाता है तो खाना मेंली कहां बनता है आपका डार्क रेक्शन के द बाहर वाली membrane ज्यादा permeable होगी क्योंकि इसको पता है अंदर एक और membrane है जो कि आपका चीजों को control कर सकती है अंदर वाली membrane आपकी comparatively कम permeable होती है तो mitochondria जो है आपका powerhouse कहलाता है क्योंकि ATP which is the energy currency of our cell वो तयार करता है अगर आप देखोगे तो एक category है जिसके अंदर chloroplast is a part तो प्लास्ट और chloroplast में देखो प्लास्ट प्लास्ट आ रहा है ना प्लास्ट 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 तो अलग अलग टाइप के जैसे chloroplast नाम ही है chloroplast तो हरे भरे प्लास्ट इसमें पाए जाएंगे जैसे chloroplast यहां पर पाए जाएंगे अच्छे खासे तो यहां पर आपको chloroplast का structure हमने दिखा ही दिया है अगर आप बात करेंगे प्लास्ट की तो क्रोमा मतलब होता है color यानि यहां पर और रंग भी रंगे pigment पाए जाएंगे जैसे कैरोटीन और जैंतो फिल जो कि आपका पिंग यलो औरेंज इस प्रकार के color प्रोवाइड कर सकते जो कि कैरट का color होता है तो कैरोटीन उसी प्रकार का color प्राव इसको प् Haftर करेगा ज्यां कैसह 2 करएंगा यहां या का मतलब होता है प्रोटीन प्रोटीन स्टोर कर सकता यंगेश देखेंगे एक उंदर तो you have cytoskeletal elements cyto का मतब होता है cell और skeletal मतब धाचा जैसे हमारे अंदर bones जो हैं वो कुछ इस तरीके से adjusted है कि हम लोग एक अपनी body का frame तयार कर लेते हैं similarly यहाँ पर भी cell को एक frame देने के लिए एक network देने के लिए proteins लगे होते हैं protein के filaments लगे होते हैं cell के अंदर micro filament या actin filament जिनका diameter सबसे कम है intermediate filament ना भी intermediate है तो बीच में आएगा तो इसको तो बिल्कुल बेज जग बीच में रख दो और micro tubule यह आपका सबसे बड़ा होता है diameter में micro tubule जो आपका cilia flagella और centriol बनाता है तो जब यह आपका micro tubule cilia flagella बनाएगा तो नाइन प्लस टू arrangement होगी भाई यह जो doublet है doublet micro tubule आपके 9 लगे हुए होंगे यह 1 2 3 4 5 6 7 8 9 यह 9 आपके doublet है micro tubules के एंड यहाँ पर center पर दो singlet है तो 9 प्लस टू arrangement हो गई 9 doublet बहार 2 singlet अंदर 9 प्लस टू arrangement singlet को साथ में connect करने वाली ब्रिज का नाम है इंटर सिंगलेट ब्रिज डबलेट को साथ में connect करने वाले linker का नाम है इंटर डबलेट ब्रिज और यहाँ पर यह center वाले singlet यहाँ पर एक शीत पाई जाती है central शीत उससे connect कर रहा है डबलेट को कौन रेडियल स्पोक तो नौ डबलेट हैं तो यह नौ ब्ल्यू कलर के रेडियल स्पोक आपको देखने को मिलते हैं बहार की साइड होती है plasma membrane क्योंकि plasma membrane से ही extension निकल करके बनाती है क्या cilia और अर्चला तो 9 plus 2 अरेइजमेंट है यह जुँ है यह आपका exoneme कहलाता है कि जानी अगर यह दो चोटी निकल रहे है मैं सल हूँ मेरे उपर से चोटी निकल रहे है तो मैं अगर काटओं और उपर ना होकर के सिलिया फ्लेजला की तरह ट्रिप्लेट पाए जा रहे हैं तो एक ट्रिप्लेट दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो नो ट्रिप्लेट है और सेंटर पर कुछ भी नहीं है सेंटर पर प्रोटीन यहां पर जमा हो रखें जिसे हब कहा जाता है तो इस कॉल्ड एज प्रोक्सिमल प्रोटीनेशषेस रीजन कॉल्ट हप और यहां पर रत के पहिये जैसा स्ट्रॉक्छर देखने को मिलता है देखो इंटर ट्रिप्लेट वेज़ है यह ट्रिपलेट आपस में कनेक्ट हो रहे हैं इंटर अपर आपको nine-pri prior management देखने को मिली बाहर क्योंकि एनिमल सेल की डिवीजन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अधा करते हैं एना एस्टर्स बनाते हैं इसके चारों और एक प्रोटीन की डिस्क होगी जिसको काइनेटो कोर कहेंगे इस पर आपके अटेच होते हैं स्पिंडल फाइबर से कुछ क्रोमोजोम ऐसे होते हैं जिनमें एक और उपर बॉड़ी पाई जाती है छोटी सी जिसे सेटलाइट कहा जाता है यह सेटलाइट सब क्रोमोजोम में नहीं होती तो अगर यह सेटलाइट किसी क्रोमोजोम में प्रेजेंट है सेट क्रोमोजोम चोटा सा नॉन स्टेनिंग रीजन होता है और अगर कहीं नहीं पाई जा रही है तो नॉन सेटलाइट क्रोमोजोम या नॉन्वल क्रोमोजोम भ हामफुल है उसको आप कनवर्ट कर देंगे S2O में यानि water में और O2 में यानि oxygen में जो कि safe product है that is basically your micro body मुझे ऐसा लगता है कि यह मेरी जिंदगी की सबसे छोटी वीडियो होगी अभी तक जो मैंने academically बनाई है PW के उपर but I really enjoyed making it because this is really efficient also आप in mind maps का print निकाल सकते हैं या खुद से भी draw कर सकते हैं that is totally your call मैंने कोई छेड़ खानी नहीं करें mind map के साथ क्योंकि यह sufficient है दोस्तों में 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 आपको point याद रखने होते हैं सब कुछी लिख दोगे notes में तो ultimately you are not going to revise them in the smallest time possible आपको कोई point अगर extra लगता है तो आप इसमें note कर सकते हो यह भी आपका ही call है लेकिन जो सबसे important point थे जहां से question बनते हैं वह मैंने आपको यहां पर और माइंड मैप की मदद से बता दिये हैं और माइंड मैप को पी करके which is secret of my energy आपके लिए और जादा माइंड मैप और अच्छे तरीके से और creativity के साथ लेकर आ सकूँ और आप लोग एकदम खुश हो जाएं इन माइंड मैप को देख करके यही मेरी कोशिश रहती है और पिछली साल से कुछ नया किया जाए अलग किया जाए यह भी एक प्रयास था जो कि मुझे लगता है कि मेरे end से in terms of content सफल हुआ है और ऐसी ही crisp crisp वीडियो जा करके revision videos ला करके आपके revision को बहुत boost up किया जाएगा तो अगर आपको यह lecture पसंद आया और मैं मिलता हूँ अगले session में आपके साथ एक नए mind map के साथ मैं यहाँ पर पहुंचूँगा जिसे हम cell cycle cell division बूलने वाले हैं पूरा chapter वहाँ पर खतम हो रहा होगा and then हम लोग बढ़ेंगे towards systematics, living world, biological classification, plant kingdom सारे mind maps आपको मैं कराने वाला हूँ तो बहुत जादा इसमें मज़ा आएगा please make sure कि आप अपना खयाल रखें पढ़ते रहें जाहिंद, lots of love, take care, मिलता हूँ बहुत जल्द